आयु और प्रजनन क्षमता के बारे में बात करते समय यह एक महत्वपूर्ण कारक होता है। आयु बढ़ने के साथ पुरुषों और महिलाओं दोनों की प्रजनन क्षमता में परिवर्तन होता है, लेकिन महिलाओं में इसका प्रभाव अधिक प्रमुख होता है क्योंकि उनके पास अंतिम तारीख तक अंडों की संख्या होती है। महिलाओं के लिए महिलाओं की उम्र बढ़ने के साथ उनकी ओवेरियन रिजर्व, ओवरियों में शेष अंडों की संख्या और गुणवत्ता स्वाभाविक रूप से कम होती जाती है। इसके कारण गर्भधारण में कठिनाइयाँ आ सकती हैं और गर्भपात का वृद्धि हो सकता है। इसके अलावा जैसे-जैसे महिलाओं की उम्र बढ़ती है, प्रजनन को प्रभावित करने वाली चिकित्सा स्थितियों की भी संभावना बढ़ती है, जैसे कि अंधशारीरिकता और गर्भाशय के फाइब्रॉइड्स। पूरी तरह से प्रजनन में कमी की समस्या विशेष रूप से 35 की उम्र के बाद होती है। इस बिंदु के बाद अंडों की गुणवत्ता और मात्रा में कमी में वृद्धि होती है। प्रत्येक महीने गर्भधारण की संभावना, मासिक प्रजनन दर कम होती है और अंडों में क्रोमोसोम असामान्यताओं की रिक्ति, जैसे डाउन सिंड्रोम की स्थिति में, में वृद्धि होती है। पुरुषों के लिए, हालाँकि पुरुष उम्र के साथ वृद्धि तेजी से नहीं होती है जैसा कि महिलाएँ करती हैं, फिर भी वीर्य की गुणवत्ता और मात्रा में धीरे-धीरे कमी होती है। इससे गर्भधारण के लिए और बार-बार प्रयास करने में देरी हो सकती है और संतान में कुछ आनुवांशिक स्थितियों की थोड़ी सी बढ़ती संभावना भी होती है। यह महत्वपूर्ण है कि यदि आप गर्भधारण में कठिनाइयों का सामना कर रहे हैं, गर्भवती होने में मदद चाहिए, हम सभी बांझपन मुद्दों के लिए निःशुल्क दूसरी राय प्रदान करते हैं। हमारा निःशुल्क सेकेंड ओपिनियन फॉर्म भरकर हमें अपना मेडिकल विवरण भेजें।